नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आज हमारी चर्चा का विषय क्या है, हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आपके लिए कक्षा 12वीं, कक्षा 10वीं और हर विषय पर जो है इस प्रकार के वीडियोस उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिन्हें हम लोगों ने CGBOARD EXAM series का नाम दिया है। आप हमारे प्लेटफॉर्म को अगर जो है, भाई ये हमारा प्लेटफॉर्म है जिसे आप यूट्यूब, गूगल प्ले स्टोर से बिल्कुल मुफ्त में डाउनलोड कर सकते हैं और यदि आप यहां पर हमारी वीडियो देखेंगे तो आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से ये सारे के सारे वीडियोस नज़र आने वाले हैं। इसके अलावा यदि जो है आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो आपको एडिशनल कंटेंट मिलेंगे, जैसे कि short notes, mind map, important questions, ये सारी चीज़ें। तो आज ही हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लें। अब हमारी जो बातचीत है वो कहाँ है, प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी वोल्टेज और हमारी जो सीरीज चल रही है उसे कहते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज। और आज हम जो है अति लघुत्तरीय प्रश्नों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो आप बिल्कुल पेन कॉपी उठाइए, बिल्कुल तैयार हो जाइए। और अगर आप लोगों ने पहले ही इस चैप्टर का रिवीजन एक बार कर लिया है तो ये बहुत अच्छी बात है। चलिए देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान 10 है तो इसका वर्ग माध्य मूल क्या होगा। और यहां पर हमको पता है I R M S का मान होता है आई नॉट और बटा वर्गमूल दो। मुझे इसका उत्तर पता है, लेकिन क्या आपको ये पता है? इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने आंकिक प्रश्न हल किए और वहां पर जो है इनके बारे में खूब चर्चा हुई। तो अब आपका काम यह है कि आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इसका उत्तर क्या मिला। जब आप जो है हमारे कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो पहले के 10 सही प्रश्नों के उत्तर के लिए मैं आपको हार्ट भी दे दूंगा। आगे बढ़ते हैं, एक पूर्ण चक्र में प्रत्यावर्ती विभव और धारा का औसत मान कितना होता है। हमको पता है कि जब प्रत्यावर्ती धारा चलती है तो यह यहाँ शून्य से अगर चालू हो रही है तो ये पहले अपने अधिकतम मान में पहुंचती है और उसके बाद में अपने न्यूनतम मान में पहुंचकर दोबारा शून्य हो जाती है। इसे एक पूर्ण चक्र कहा जा सकता है। तो जब हम एक पूर्ण चक्र की बात करते हैं तो जितने आवेश इधर से उधर गए हैं उतने ही आवेश उधर से इधर भी आ जाते हैं और कुल मिला के धारा का मान शून्य हो जाता है। और इसी प्रकार से कुल मिला के विभव का मान भी औसत मान शून्य ही रहता है। लेकिन यदि हम आधे चक्कर की बात करेंगे तो आधे चक्कर के औसत मान को हम लोग जो है I mean कहते हैं और इसका मान जो है शिखर मान का जो है बटा पाई गुना होता है, या हम बोल सकते हैं कि I mean बराबर शून्य दशमलव छः तीन आई नॉट के बराबर होता है। ये जानकारी आपको डेरिवेशन निकालने के समय में आ, हम लोगों ने डिस्कस की हुई है और ये सारे वीडियोस आपको हमारे एप्लीकेशन में जरूर मिल जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं, प्रत्यावर्ती धारा के परिपथ में फ्लोरेसेंट के साथ में श्रेणी क्रम में किस युक्ति का उपयोग किया जाता है। फ्लोरेसेंट अगर जो है मैं बल्बों की बात करूंगा तो <clears throat> आपको याद होना चाहिए कि जो ट्यूब लाइट्स होती हैं, ट्यूब लाइट्स में जो है आपको मैं एक उदाहरण दिखाता हूं। देखिए ट्यूब लाइट जो है कुछ इस तरीके से नज़र आती हैं और आजकल जो है ये जो एलईडी वाले ट्यूब लाइट्स आते हैं इनमें जो है और भी कोई दूसरी चीज़ नहीं होती, ये सीधा-सीधा इसी तरीके से काम करते हैं। लेकिन अगर हम जो है बात करें पुराने वाले ट्यूब लाइट्स की, तो पुराने वाले ट्यूब लाइट्स में क्या होता था भाई, पुराने वाले ट्यूब लाइट्स में जो है यहाँ पर इस तरीके से एक फ्रेम होता था जिसमें हम जो है अपना ट्यूब लाइट रख देते थे और इस ट्यूबलाइट के फ्रेम में यहाँ नीचे एक मोटा सा चीज़ लगा होता था, इसको हम लोग कहते हैं चोक कुंडली। क्या कहते हैं? चोक कुंडली कहते हैं। और ये चोक कुंडली का उपयोग इसलिए किया जाता था ताकि यहाँ पर ऊर्जा का कम से कम अपव्यय हो, ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा ये जो है फ्लोरेसेंट लैंप में किया जा सके। तो ये, ये जो रॉड होता था ये असल में फ्लोरेसेंट लैंप होता है। ये 2019 में पूछा गया प्रश्न है और मुझे लगता है कि मैंने बहुत अच्छे से इसका उत्तर दिया। आगे बढ़ते हैं, आप बताइए कि अब मैंने सही उत्तर दिया कि नहीं दिया। आगे देखिए, दिष्ट धारा के लिए संधारित्र प्रतिघात कितना होता है, इसके बारे में हम लोगों ने आंकिक प्रश्न वाले वीडियो में चर्चा की है। देखिए संधारित्र प्रतिघात एक्स सी होता है और इसका मान होता है एक बटा ओमेगा सी। इसी प्रकार से संधारित्र की बजाय अगर हम प्रेरकत्व प्रतिघात की बात करें तो एक्स एल का मान हो जाता है एल गुणा ओमेगा, ठीक है। और इसके बाद में जो है हम जो है इम्पीडेंस की बात करते हैं तो Z का मान हो जाता है एक बटा आर का वर्ग धन X L minus X C और पूरे का वर्ग, या हम बोल सकते हैं Z बराबर एक बटा आर का वर्ग और धन ओमेगा एल ऋण एक बटा ओमेगा सी और पूरे का वर्ग। तो आगे देखिए, दिष्ट धारा के लिए प्रेरकीय प्रतिघात अभी अभी हम लोगों ने देखा, प्रेरकीय प्रतिघात ओमेगा एल होता है, ठीक है। इसके बाद में जो है ये 2020 का प्रश्न है और ये भी 2020 का प्रश्न है। तो आगे हम देखेंगे कि एसी परिपथ में प्रेरकत्व कुंडली और संधारित्र में धारा और वोल्टता के कला संबंध को बताइए। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं कि यदि जो है हम लोग केवल जो है आ, केवल प्रेरकत्व जो है उपयोग करते हैं एसी एसी में, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जो हमारा फाई ये जो है फेज एंगल है और यहाँ पर यदि हमारा कुल मिला के विद्युत वाहक बल दिखाई दे रहा है तो यहाँ से जो है जो प्रेरक प्रेरक प्रेरकत्व कुंडली में जो धारा का मान होता है वह 90 अंश पीछे होकर के यहाँ पर I L इस प्रकार से चल रहा होता है। यदि हम लोगों ने प्योर कैपेसिटर यानी कि प्योर संधारित्र को उपयोग किया और यहाँ पर जो है हम इस प्रकार से देखेंगे तो अब क्या होगा, हमको जो है नया नया ग्राफ दिखाई देगा। ये मान जो है फाई एंगल पर यदि विद्युत वाहक बल का है तो हमको जो है प्रेरकत्व का मान जो है यहाँ इस संधारित्र की धारा आईसी का मान 90 अंश आगे मिलेगा। और इसी को जो है यदि हम जो है अब देखें कि किसी भी परिपथ में यदि हमारे पास में प्रेरकत्व और उसके बाद में प्रतिरोध और संधारित्र ये तीनों मिल रहे हों तो ऐसे एसी परिपथ में हम क्या करते हैं, ऐसी एसी परिपथ में जो है सबसे पहले हम फाई फाई अंश के कोण के दूरी पर यहाँ पर हमको ईएमएफ मिल जाएगा। यहाँ पर जो है जो शुद्ध प्रतिरोध होता है वह विद्युत धारा जो है वो ईएमएफ यानी कि विद्युत वाहक बल के बिल्कुल सेम फेज में चल रही होती है, तो यहाँ आपको I R मिलेगा। और उसके बाद में हम और क्या देखते हैं कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है प्रेरकत्व वाली जो धारा होती है वो 90 अंश की दूरी पर I L हमको जो है 90 अंश की दूरी पर मिलती है। और यहाँ पर जो है हमको दूसरी धारा, यहाँ पर जो हमको दूसरी धारा संधारित्र वाली धारा आई सी जो है 90 अंश के आगे मिलती है। और इसी को ध्यान पे रखते हुए जो है हम लोगों को ये वाला सूत्र मिला है जहाँ पर हम Z बराबर लिखते हैं R का वर्ग धन X X L minus X C का वर्ग, और ये टोटल इम्पीडेंस होता है। जब हम E बरा E बटा Z कर देते हैं तो हमको धारा का मान मिल जाता है जो कि कुल धारा होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अब बढ़ते हैं हम विशुद्ध प्रतिरोध में एसी परिपथ में वोल्टता और धारा के बीच में कालांतर। तो देखिए वोल्टता और धारा विशुद्ध प्रतिरोध की बात कर रहे हैं। हम लोगों ने यहाँ पर क्या देखा है कि ये विशुद्ध प्रतिरोध की धारा I R है और ये दोनों इनके बीच में कालांतर कितना होता है, शून्य होता है। फिर हम जो है अगली बात करते हैं कि प्रत्यावर्ती धारा दिष्ट धारा से ज़्यादा खतरनाक क्यों होती है। आप ध्यान रखें कि वी आर एम एस का मान होता है वी शिखर मान और बटा वर्गमूल दो, यानी कि हम बोल सकते हैं कि V का जो शिखर मान होता है वह वी आर एम एस के मान से वर्गमूल दो गुना अधिक होता है। अब जो है हम जब भी जो है ये जो धारा बताते हैं तो हम हमेशा इसकी बात कर रहे होते हैं, यानी कि आपको कोई बोला कि 220 वोल्ट का एसी करंट है, यदि आपको किसी ने कहा कि 220 वोल्ट का एसी करंट है तो आप उसमें जो है क्या करेंगे, वर्गमूल दो का गुणा कर लेंगे और आपको जो है अधिकतम वोल्टेज जो है पता चल जाएगा, जो कि 311 के आसपास, 311.8 या इसी के आसपास जो है होता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि 220 वोल्ट बोल के यदि आपको कोई 300 वोल्ट का झटका दे तो आपको कैसा लगेगा। इस दृष्टि से जो है दिष्ट धारा जो है वो ज़्यादा सुरक्षित है और प्रत्यावर्ती धारा जो है ज़्यादा खतरनाक होती है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, समान विभव की प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में से कौन सी ज़्यादा अधिक सुरक्षित है, तो दिष्ट धारा अधिक सुरक्षित है। 2007 में, 2008 में, 2013 में लगातार तेरह से तीन सालों तक जो है ये प्रश्न पूछा गया है और ये महत्वपूर्ण भी है। आगे हम बात करेंगे प्रत्यावर्ती धारा के परिपथ के लिए सिद्ध करना है पी एवरेज बराबर V R M S, I R M S और कॉस फाई। ये एक लंबा डेरिवेशन है और इस डेरिवेशन के लिए एक अलग से वीडियो की आवश्यकता है, तो हम ये डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।